Hello everyone, welcome to our YouTube channel PCP classes. तो आइए करते हैं Question no.38। तो ये जो Question no.38 है ये चैप्टर 13 से लिया गया है, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम से। तो ये सेम QuestionPaper ये हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, जहाँ से आप इस QuestionPaper को डाउनलोड कर सकते हैं। और इसे सॉल्व करने से पहले मैं चाहूँगा मुझे मोटिवेट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। तो आइए करते हैं Question no.38। तो इस क्वेश्चन के अंदर ये कह रहा है कि A solid toy is in the form of a hemisphere surmounted by a right circular cone of same radius. तो इस क्वेश्चन के अंदर जो डायग्राम है वो किस तरीके से बनेगा कि एक हेमिस्फेयर है और इसके ऊपर राइट सर्कुलर कोन है। तो एक हम राइट सर्कुलर कोन बना लेते हैं। तो इस तरीके से ये एक कोन हो गया। The height of the cone is 10 centimetre. तो यहाँ पे ये इसकी हाइट हो जाएगी और ये 10 सेंटीमीटर इसका हाइट है। And the radius of the base is 7, और जो ये रेडियस है ये 7 सेंटीमीटर हो जाएगा यहाँ से यहाँ, जो कि इसका बेस है। Determine the volume of the toy. अब हमें इसका वॉल्यूम निकालना है और also find the area of the coloured sheet required to cover the toy. Use pi is equal to, और यहाँ पे ये जो पाई है ये हमें लेना है ट्वेंटी टू बाई सेवन, और एक वैल्यू दे रखा है one four nine under root twelve point two. तो ये वैल्यू कहीं क्वेश्चन के अंदर यूज़ होने वाला है। तो अब हम इसको करते हैं सॉल्व। तो सबसे पहले हम वॉल्यूम निकालेंगे, उसके बाद में area of the coloured sheet required to cover the toy. तो इस टॉय को कवर करने के लिए कितनी एरिया ऑफ कलर्ड शीट की जरूरत पड़ेगी वो निकालना है। तो सबसे पहले हम निकालते हैं वॉल्यूम। तो इसमें टोटल वॉल्यूम निकालने के लिए यहाँ पे जो ये कोन दिया हुआ है, तो कोन के लिए फॉर कोन इसके लिए हाइट दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर और जो रेडियस है ये 7 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो जब हम वॉल्यूम निकालेंगे तो, अ, one by three pi R square H होता है, तो इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है। और फिर जो ये हेमिस्फेयर है तो इसमें भी सिर्फ रेडियस की ज़रूरत पड़ती है वॉल्यूम निकालने के लिए। तो जो इसका वॉल्यूम होता है वो होता है two by three pi R cube. तो हमारे पास में ये जो दोनों डायमेंशंस है, कोन और फॉर हेमिस्फेयर, हेमिस्फेयर इसके लिए जो रेडियस है वो 7 सेंटीमीटर है। तो देयरफॉर वॉल्यूम ऑफ toy, तो वॉल्यूम ऑफ toy में क्या आ जाएगा, क्योंकि ये दोनों जुड़ा हुआ है आपस में, तो इसीलिए volume of cone plus volume of hemisphere.
तो जो वॉल्यूम ऑफ कोन होता है ये one by three pi r square h होता है, और जो वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर होता है ये होता है two by three pi r cube. तो जिसमें से पाई आर स्क्वायर और पाई आर क्यूब इसमें से हम कॉमन ले सकते हैं पाई आर स्क्वायर, तो इधर आ जाएगा वन बाय थ्री और साथ में है इसके एच, इसमें से पाई आर स्क्वायर तो ये टू अपॉन थ्री पाई और आर, अ, स्क्वायर तो बाहर चले जाएगा, एक आर बच जाएगा। अब हम इसे वैल्यू पुट करना है इसके अंदर, तो पाई की जगह पे ट्वेंटी टू बाय सेवन और जो आर स्क्वायर है तो आर यहाँ पे सेवन और सेवन दिया हुआ है, और वन बाय थ्री जो हाइट है इस, अ, जो हाइट है ये कोन के लिए है, तो कोन का जो हाइट है ये दे रखा है, ये टेन, अ, सेंटीमीटर है प्लस टू बाय थ्री और जो आर है ये सेवन है। फिर एक सेवन और एक सेवन यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो ट्वेंटी टू इंटू सेवन तो वन फिफ्टी फोर, और यहाँ पे टेन वन ज़ा ten, ten upon three plus fourteen upon three ये आ गया, तो is equal to one fifty four और टेन और फोर्टीन को हम प्लस करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर अपॉन थ्री, और इस थ्री से हम इसको काट सकते हैं तो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर। तो अब, अ, यहाँ पे ये हो जाएगा वन फिफ्टी फोर को जब हम एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट फोर ज़ा थर्टी टू और थ्री फिफ्टीन एट ज़ा वन, अ, वन ट्वेंटी और वन ट्वेंटी प्लस थ्री तो one twenty three, one twenty three इतना सेंटीमीटर क्यूब। तो क्योंकि वॉल्यूम है तो हम इसको क्यूब में लिखेंगे, ये हमारा आंसर हो जाएगा, वॉल्यूम निकल गया। अब यहाँ पे हमें ये पता करना है कि इसको कितने कलर्ड शीट की ज़रूरत पड़ेगी इसको कवर करने के लिए। तो यहाँ पे, अ, कर्व्ड सरफेस है इसका और एक ऊपर से भी कर्व्ड सरफेस है क्योंकि बीच का तो एक दूसरे से ये, अ, चिपका हुआ, तो इसीलिए हमें बाहर बाहर का निकालना है सिर्फ। तो यहाँ पे जो सरफेस एरिया होगा कलर्ड शीट का, surface area of coloured sheet ये हो जाएगा curved surface area of cone plus curved surface area of hemisphere. तो जो कर्व्ड सरफेस है कोन का ये होता है pi R L plus curved surface of hemisphere जो नीचे है इसका होता है टू पाई आर स्क्वायर. तो एक चीज़ जो पाई और आर की वैल्यू तो हमको पता है, बट ये जो एल है ये पता नहीं है। तो यहाँ पे हम एल, एल क्या होता है, एल होता है स्लांट हाइट, तो यहाँ पे हम स्लांट हाइट निकाल लेंगे पहले। तो एल, एल स्लांट हाइट है तो H square plus R square, तो H square plus R square इसका रूट यही स्लांट हाइट होता है, तो टेन का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, तो ये आ गया हंड्रेड प्लस 49, तो 100 प्लस 49 149 होता है। और यहाँ पे ये वैल्यू दिया हुआ है पहले से हमको, जो 149 है इसका रूट 12.2 लेना है, तो ये हो जाए 12.2। तो यहाँ पे जैसे ये पाई है तो 22 बाय सेवन और रेडियस ये 7 दिया हुआ है, लेकिन जो एल है ये हम ले लेंगे 12.2 प्लस 2 पाई आर। तो, अ, यहाँ पे हम 2 पाई आर, एक्चुअली अगर हम यहाँ से कॉमन लेते तो ज़्यादा इजी पड़ता, बट अगर आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं। तो टू ट्वेंटी टू बाय सेवन और जो आर है ये सेवन इंटू सेवन है, तो इसमें twenty two by seven into seven, तो सेवन से सेवन कट गया, इधर भी ये सेवन से सेवन कट जाएगा, और, और हमारे पास में ये जो 22 है इसको हम बाहर ले सकते हैं, तो 22 आ जाएगा बाहर, तो इधर से बच गया 12.2 प्लस ये जो 22 है ये हमने बाहर ले रखा है, तो इसीलिए 2 और 7 मतलब 14 आ जाएगा। अब जब 22 से जब इसको इसके साथ हम ऐड करके जब मल्टीप्लाई करेंगे तो सबसे पहले हम ऐड कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा 4 और 2 6 और 2.2, तो 26.2 को इस 22 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 22 टू ज़ा फोर्टी फोर, तो ये आ जाएगा फिफ्टी फाइव सेवन सिक्स फोर और एक नंबर के पहले पॉइंट है तो यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं, तो 576.4, तो इतना सेंटीमीटर स्क्वायर, तो ये आ गया इसका एरिया। दस area of coloured sheet, coloured sheet used, used to cover the toy is 576.4 centimeter square, और ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Thank you so much.